बॉलिवुड में इन दिनों एक के बाद एक फिल्म में फ्लॉप हो रही है मेकर्स और स्टार्स इस बात से काफी परिशान है वो अपनी फिल्में हिट कराने के लिए हर तरह के जतन और उपाय कर रहे है वही हाले में बॉलिवुड सूपरस्टार शारुक खान ने आधी रात में कुछ साथियों के साथ मावैशनो देवी के दर्शन के बता दे कि अगले महीने शारुक खान की फिल्म पठान रिलीज होने वाली है दूसरी और सोशल मीडिया पर काफी समय से बॉयकॉट ट्रेंड भी चल रहा है ऐसे में शारुक खान का मावैशनो के दर्बार में हाजरी लगाना कुछ लोगों को रास नहीं आया शारुक को मावैशनो देवी के दर्शन करना भारी पड़ गया है लोगों ने उन्हें बुरी तरह ट्रोल कर दिया एक यूजर ने लिखा घर वापसी इसको पता है माता जी ही इसका करियर फिर से ग्रो कर सकती है वही एक और यूजर ने लिखा क्या हाल बना दिया है पब्लिक ने इसका चार साल के बाद आ रहा है वो भी टाइगर सिरीज में उसके बाद भी पियार चालो है इसके अलावा एक और यूजर ने लिखा इन लोगों को क्या पता नहीं क्या बनेगा ये फिल्म के लिए कुछ भी कर लेते हैं वही एक और यूजर ने लिखा इतना ही नहीं एक और यूजर ने लिखा तो देखा अपने लोगों ने किस कदर शारुख खान के खिलाफ नाराज की जाहर की बता दे कि पिछले दिनों आमर खान की पूजा करते हुए कुछ तस्वीरें सामने आई थी इन फोटोज में वो अपनी एक्स पत्नी किरन ड्राउ के साथ आरती और कलश पूजन कर रहे थे अक्टर ने बकाइदा माथे पर तिलक लगाय था और आमिर खान प्रडक्शन हाउस में पूजा करते नजर आये थे जिसके चलते उनकी भी काफी आलोच ना हुई थी आमिर के बाद अब शारुक खान ने भी आधी रात में अपने दोस्तों के साथ मावैशनों के दर्बार में हाजरी लगाई इस दोरान उन्होंने चेहरे पर मास्क और चश्मा लगाय था जिससे कोई उन्हें पहचान न सके फिशले कई दिनों से सोशल मीडिया पर शारुक की फिल्म पठान को लेकर बॉयकॉट ट्रेंड चल रहा था माना जा रहा है कि इस विरोत को शांत करने के लिए ही वो मा के दर पर पहुँचे हैं बता दे कि इससे पहले वो 2 दिसमबर को मक्का भी गय थे सोशल मीडिया पर एक वीडियो वारल हो रहा है जो कि मावैशनो देवी मंदर का है इस वीडियो में देखा जा सकता है कि शारुक खान ने काले रंग की हुडी पहनी है और उन्होंने अपना सिर ढखा है उनका चहरा तो नजर नहीं आ रहा लेकिन आक्टर के साथ चल रही सिक्योरिटी की वजह से दावा किया जा रहा है कि वो शारुक खान ही है इससे पहले शारुक खान का उम्राह करते वे वीडियो वारल हुआ था जिसमें वो उम्राह करते नजर आये था शारु खान अपनी आने वाली फिल्मों पठान, जवान और डंकी को लेकर चर्चा में उन्होंने हाले में साथी अरफ में फिल्म डंकी की शूटिंग खत्म की उन्होंने खुद इस बात की जानकारी सोशल मीडिया के जरिये दी थी बताते चले कि पठान 25 जनवरी को रिलीज होगी देखने वाली बात तो अब यह होगी कि पठान का बॉक्स ओफिस पर क्या हाल होता है वैसे आपका इस खबर पर क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बॉलिवुट से जुड़ी खबरों को जाननी के लिए बने रहे हमारे साथ